So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 26 April के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 25 April को। तो हर साल 25 April को वर्ल्ड मलेरिया डे के रूप में मनाया जाता है। मलेरिया ये मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। एक्चुअली में उसकी लार में प्लाज्मोडियम परजीवी होता है और जब वो काटता है हमें तो ये परजीवी, ये प्रोटोजोआ हमारे ब्लड में चला जाता है, उसके कारण से ये मलेरिया होता है। और इस बार की थीम क्या है? Time to deliver zero malaria, invest, innovate और इंप्लीमेंट, यानी कि शून्य मलेरिया देने का समय, निवेश, नवाचार और कार्यान्वयन। वैसे मलेरिया को खत्म करने का लक्ष्य कब का है? 2030 का है। और अगर पूछे टीबी को खत्म करने का हमारा लक्ष्य 2025 का है। आपको याद है अभी ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा बना था? घाना देश। वैक्सीन का नाम है 21 मैट्रिक्स एम। और याद होगा डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया की पहली मलेरिया वैक्सीन को अभी मंजूरी दी है, जिसका नाम क्या है? मॉस्क्यूरिक्स। अच्छा, एक वर्ल्ड मॉस्क्यूटो डे भी होता है, विश्व मच्छर दिवस, वो 20 अगस्त को होता है। और एक वर्ल्ड डेंगू डे भी होता है, वो 16 मई को होता है। और डेंगू किसके काटने से होता है? मादा एडीज मच्छर के काटने से होता है। तो ये भी ध्यान रखना। अब जब भी डे वाला प्रश्न आता है उस महीने के सारे इंपॉर्टेंट डेज हम रिवाइज करते हैं। याद है तो मेरे साथ साथ बोलते हुए चलना, आपका रिवीजन होगा। 1 April को उत्कल दिवस मनाया, आरबीआई का स्थापना दिवस भी होता है। 2 April को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस है। 4 April को अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, 5 April को राष्ट्रीय समुद्र दिवस और 5 April को अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, 6 April को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, 7 April को वर्ल्ड हेल्थ डे, 10 April को वर्ल्ड होम्योपैथी डे, 11 April को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, 12 April को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, चौदह April को राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस और 14 April को विश्व चगास रोग दिवस, 15 April विश्व कला दिवस, 16 April हाथी बचाओ दिवस और 16 April को वर्ल्ड वॉइस डे। फिर 17 April को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे, 19 April को वर्ल्ड लीवर डे, 21 April को सिविल सेवा दिवस और अभी 22 April को वर्ल्ड अर्थ डे मनाया। तो April के ये इंपॉर्टेंट डेज, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी April 2023 में नाटो ने दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास जिसका नाम है लॉक्ड शील्ड, इसका आयोजन कहाँ किया? तो आंसर होगा एस्टोनिया में। तो अभी नाटो ने लॉक्ड शील्ड 2023 नामक साइबर डिफेंस अभ्यास का आयोजन किया है। कहाँ पे? एस्टोनिया देश के टालिन में। ये नाटो के द्वारा किया गया दुनिया का सबसे बड़ा साइबर सैन्य अभ्यास है। इस लॉक्ड शील्ड अभ्यास में रियल टाइम हमलों से कंप्यूटर सिस्टमों की सुरक्षा की गई और जोखिमपूर्ण स्थितियों में टेक्निकल और स्ट्रेटेजिक फैसले लेने का अभ्यास इसमें किया गया। अच्छा, नाटो की बात करें, नाटो की स्थापना होती 1949 में, हेडक्वार्टर मिलेगा ब्रुसेल बेल्जियम में, और अब इसके सदस्य देश 31 हो चुके हैं। अभी 31 नंबर का बना था फिनलैंड।
महासचिव जेंस स्टोल्टेनबर्ग है। अभी इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था। और अगर आपसे पूछा जाए कि नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन सा बना था, तो आंसर होगा साउथ कोरिया। अच्छा, यहाँ पे एस्टोनिया से भी एक प्रश्न आपका बनता है। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, इनको हम कौन सा देश कहते हैं, क्या कहते हैं इनको, तो वॉल्टिक कंट्रीज कहते हैं, वॉल्टिक देश। अच्छा, काफी दिनों के बाद एक्सरसाइज वाला प्रश्न आया है, तो 2023 में जितनी भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज का आयोजन हमने किया एक बार रिवाइज करते हैं। देखो, 2023 की पहली एक्सरसाइज हमने जापान के साथ की थी, जिसका नाम है वीर गार्जियन एक्सरसाइज। कहाँ पे? जापान में ही। उसके बाद फरवरी में भी हमने जापान के साथ एक एक्सरसाइज किया जिसका नाम है धर्मा गार्जियन, वो भी जापान में किया। हमने मिस्र के साथ में चक्रवात वन, साइक्लोन वन नाम से एक्सरसाइज किया था राजस्थान के जैसलमेर में। और अभी राजस्थान के जोधपुर में हमने बोल्ड कुरुक्षेत्र एक्सरसाइज भी किया सिंगापुर के साथ में। अभी फ्रांस के साथ हमने वरुण एक्सरसाइज किया था पश्चिमी समुद्री तट में। अभी फ्रांस के साथ हमने फ्रिंजेक्स एक्सरसाइज भी किया था केरल के तिरुवनंतपुरम में। और अभी भारतीय वायुसेना ने प्रलय अभ्यास किया था पूर्वोत्तर भारत में। और अभी भारतीय नौसेना ने आंध्र प्रदेश में एम्फेक्स एक्सरसाइज किया था, जबकि भारतीय सेना ने त्रिशक्ति प्रहार एक्सरसाइज किया था पश्चिम बंगाल में। और भारतीय नौसेना ने ट्रोपेक्स एक्सरसाइज भी किया था हिंद महासागर में। अभी तारकश एक्सरसाइज हुआ था चेन्नई में, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड और यूएस स्पेशल ऑपरेशन फोर्स के बीच में। अभी डस्टलिक एक्सरसाइज हुआ था भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। इस बार मालाबार एक्सरसाइज ये कहाँ पे होगा? ये क्वाड देशों के बीच में होता है। इस बार ये ऑस्ट्रेलिया में होगा। अभी एफ इंडेक्स एक्सरसाइज हुआ था भारत और 20 अफ्रीकी देशों के बीच में, कहाँ पे? पुणे के औंध सैन्य स्टेशन में। और अभी यूनाइटेड अरब अमीरात में डेजर्ट फ्लैग एक्सरसाइज हुआ था जिसमें भारत ने हिस्सा लिया। और अभी यूके ने कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज का आयोजन किया था, उसमें भी भारत ने हिस्सा लिया था। अभी हमने अमेरिका के साथ कोप इंडिया एक्सरसाइज किया पश्चिम बंगाल में। अभी अंडमान निकोबार कमान ने कवच एक्सरसाइज का आयोजन किया था। और अंडमान निकोबार कमान ये भारत की एकमात्र त्रिसेवा इकाई है। अभी स्लाइनेक्स एक्सरसाइज हमने किया श्रीलंका के साथ में, कोलंबो में। कोंकण एक्सरसाइज हमने किया अभी यूके के साथ में। तो ये 2023 की कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज है, इनको ध्यान रखना इसी तरह से। और जब भी एक्सरसाइज का प्रश्न आगे आएगा मैं वापस ये सारी आपको रिवाइज कराऊंगा इसी तरह से। और हाँ, अगर सेशन अच्छा लगा, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो इसे लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ में एक बार शेयर जरूर कर देना प्लीज। और चैनल पे पहली बार है तो CRACK EXAM चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके पास में बेल आइकन होगा उसे जरूर प्रेस कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन को सेट कर लेना, ताकि जब भी वीडियोस अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सीधे आपको मिल सके। बाकी आपकी प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे क्विज भी अपलोड की जाती है, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी कहाँ पे, आपकी CRACK EXAM application पे।
जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ने किस महान बल्लेबाज के नाम पर गेट का अनावरण किया? तो आंसर होगा सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा। तो अभी सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा को सम्मानित किया गया। अभी ऑस्ट्रेलिया में जो सिडनी क्रिकेट ग्राउंड है, जहां पे अभी 24 April 2023 को महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा के नाम पर गेट का अनावरण किया गया। ये दोनों डॉन ब्रैडमैन, एलन डेविडसन और आर्थर मॉरिस के क्लब में अब शामिल हो गए हैं। अच्छा, इसके अलावा अभी यूनाइटेड अरब अमीरात में शारजा क्रिकेट स्टेडियम में एक स्टैंड का नाम भी सचिन तेंदुलकर के नाम पर रखा गया। अभी हमने पढ़ा भी था, उन्होंने अपना पचासवां जन्मदिन मनाया, उसी मौके पर यह सब हो रहा है। एक्चुअली में सचिन ने शारजा क्रिकेट स्टेडियम में 22 April 1998 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 131 गेंदों पर पर 143 रनों की पारी खेली थी और वह पारी धूल भरी आंधी के नाम से मशहूर है। बाकी आप जानते हो रायबरेली हॉकी स्टेडियम का नाम रानी रामपाल के नाम पे रखा गया है और इंग्लैंड के लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम सुनील गावस्कर के नाम पे। बाईचुंग भूटिया के नाम पे नामची सिक्किम में फुटबॉल स्टेडियम बन रहा है। तो अभी पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा बहुउद्देशीय यानी कि मल्टीपर्पज इंडोर स्टेडियम ये बन रहा है मेघालय के शिलोंग में। और दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम आपको भारत में मिलेगा, गुजरात में जो मोटेरा स्टेडियम है वो, जिसका नाम नरेंद्र मोदी के नाम पे कर दिया गया। और भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये आपको उड़ीसा में मिलेगा, जिसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रख दिया गया। यहीं पे अभी 2023 में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुए थे, पंद्रहवां एडिशन था, जिसको जर्मनी ने जीता बेल्जियम को हरा के। और पंजाब में जो मोहाली हॉकी स्टेडियम है उसका नाम बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे कर दिया गया। और रायबरेली हॉकी स्टेडियम का नाम रानी रामपाल के नाम पे कर दिया गया। तो ये ध्यान रखना पॉइंट्स, बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर हाइड्रोकार्बन पाइपलाइन ये कहां पे स्थापित हुई? तो आंसर होगा असम में। तो IGGL यानी कि इंद्रधनुष गैस ग्रिड लिमिटेड ने असम में एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर हाइड्रोकार्बन पाइपलाइन का निर्माण किया है। और किस नदी के नीचे? ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे। और किन किन के बीच? जोरहाट और माजुली के बीच में। इसकी लंबाई की बात करोगे तो 4080 मीटर इसकी लंबाई है। और इस पाइपलाइन का व्यास यानी कि डायमीटर है 24 इंच का। और याद रखना, ये जो परियोजना है, ये जो पाइपलाइन है, ये नॉर्थ ईस्ट गैस ग्रिड परियोजना का ही एक भाग है, एक पार्ट है, एक हिस्सा है। और इस नॉर्थ ईस्ट गैस ग्रिड परियोजना की लंबाई की बात करोगे तो 1656 किलोमीटर है। मतलब ये बहुत बड़ी परियोजना है। मतलब हमारा जो उत्तर पूर्वी भारत है वहां पे गैस पहुंचाने के लिए ये परियोजना है। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में कौन सा सबसे बड़ा नदीय द्वीप स्थित है? तो आंसर होगा माजुली द्वीप। और आप जानते हो ब्रह्मपुत्र नदी पर ही आपको राष्ट्रीय जलमार्ग टू मिलेगा।
डुबरी से सादिया के बीच। और राष्ट्रीय जलमार्ग वन ये किस नदी पर है? गंगा नदी पर, इलाहाबाद से हल्दिया के बीच में। अच्छा, एक प्रश्न और पूछता हूं मैं आपसे, पाइपलाइन से संबंधित एक करंट अफेयर्स का प्रश्न है। पहले आप बताने की कोशिश करो कि अभी भारत और किस देश के बीच में मैत्री पाइपलाइन बिछाई गई है? तो आंसर होगा बांग्लादेश। इसमें भारत से रिफाइंड डीजल भेजा जाएगा बांग्लादेश में। इसकी लंबाई है 130 किलोमीटर, पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी से बांग्लादेश के परबतीपुर तक। वैसे बात यहाँ पे असम की है तो ये रहा मैप में असम। देखो, असम की कैपिटल दिसपुर है। मुख्यमंत्री कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा है और गवर्नर है गुलाब चंद कटारिया, अभी नए बने थे। और असम में आपको कामाख्या देवी का मंदिर मिलेगा, जहाँ पे अंबुबाची का मेला लगता है। वांचुआ महोत्सव असम असम में ही मनाया जाता है। और असम में आपको काजीरंगा नेशनल पार्क मिलेगा, जहाँ पे अभी गज उत्सव मनाया गया था। और असम का एक एनजीओ न्यूज में था अभी, जिसका नाम है तपोवन, जिसे चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। और आप जानते हो पूर्वोत्तर का पहला कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट बनेगा असम में, असम के कामरूप जिले में। और अभी असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसे कहते हैं असम वैभव, ये किसे मिला? डॉक्टर तपन सेकिया को। अच्छा, आप तो ये बताओ, भारत का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क ये कौन सा है? या प्रश्न को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि असम का सबसे नवीनतम या फिर असम का सातवां नेशनल पार्क कौन सा है? तो आंसर होगा देहिंग पटकई नेशनल पार्क। और इससे पहले छठवें नंबर का बना था रायमोना नेशनल पार्क, जो कि गोल्डन लंगूर के लिए फेमस है। उससे पहले यहाँ पे पांच नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? एक तो काजीरंगा नेशनल पार्क हो गया, जो कि एक सिंग वाले गेंडों के लिए फेमस है। एक Nameri national park, Manas national park, Dibru national park और औरंग नेशनल पार्क हो गया। और भारत का सबसे लंबा पुल भूपेन हजारिका, जिसकी लंबाई है 9.15 किलोमीटर, ये भी आपको यही मिलेगा। लेकिन प्रश्न ये है किस नदी पर है? तो याद रखना लोहित नदी पर है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको कवर करवाए, यहाँ पे ध्यान रखना। ये बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली जल मेट्रो परियोजना कहाँ पे शुरू की? तो आंसर होगा कोच्चि में। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केरल की दो दिनों की यात्रा पर थे। यहाँ पे इन्होंने कोच्चि में देश की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया। और इसमें क्या होगा? इसमें आप कोच्चि और उसके आसपास के 10 द्वीपों, 10 आइलैंड का सफर कर पाओगे, वो भी बैटरी से चलने वाली इलेक्ट्रिक हाइब्रिड बोट में। ये जो इलेक्ट्रिक बोट है इसी को कहा गया है जल मेट्रो। अच्छा, इसके अलावा उन्होंने केरल की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को भी शुरू किया, जो कहाँ से कहाँ चलेगी? तिरुवनंतपुरम से कासरगोड तक चलेगी। अभी तिरुवनंतपुरम में ही उन्होंने डिजिटल साइंस पार्क का भी उद्घाटन किया था। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखना। और केरल की बात है तो केरल के बारे में हम कल के वीडियो में डिटेल में पढ़ चुके हैं, तो आज हम केरल को नहीं पढ़ रहे, वरना वीडियो लंबा बन जाएगा। अभी बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य ने अज्ञात शवों के लिए डीएनए डेटाबेस बनाकर इतिहास रचा? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने अज्ञात शवों के लिए डीएनए डेटाबेस बनाकर इतिहास रचा है। तो अभी हिमाचल प्रदेश ये अज्ञात शवों के लिए विशेष रूप से एक डीएनए डेटाबेस स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है और इसके तहत अब तक अज्ञात शवों के 150 डीएनए सैंपल का डेटा कलेक्ट हो चुका है। तो ये डेटाबेस शवों की पहचान करने में काफी मदद करेगा, जिससे किसी की भी पहचान करने में आसानी होगी। इसके अलावा ये डेटाबेस अपराधियों को पकड़ने में भी काफी मदद करेगा। वैसे इस डीएनए प्रोफाइल डेटाबेसिंग और मैचिंग टेक्नोलॉजी को अमेरिका के स्मॉल पॉड टीएम सॉफ्टवेयर से 55 लाख रुपए में खरीदा गया है। इसकी क्षमता है बीस हजार डीएनए सैंपल कलेक्ट करने की। साथ ही इसे, इसकी जो कैपेसिटी है इसे बाद में बढ़ाया भी जा सकता है। डीएनए की फुल फॉर्म क्या होती है? Deoxyribo nucleic acid. बात यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की है तो ये रहा मैप में हिमाचल प्रदेश। देखो, इसकी दो कैपिटल है। इसकी समर कैपिटल शिमला है, विंटर कैपिटल धर्मशाला है। मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू और गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ल, अभी नए बने थे। देखो हिमाचल प्रदेश में तीन महत्वपूर्ण दर्रे यानी कि माउंटेन पास आपको मिलेंगे। एक है शिपकिला दर्रा, और याद रखना यहीं से हिमाचल प्रदेश में कौन सी नदी प्रवेश करती है? सतलुज नदी। एक रोहतांग दर्रा है, यहाँ एक सुरंग है, कौन सी? अटल सुरंग, जिसकी लंबाई है 9.02 किलोमीटर, और यहीं से व्यास और रावी नदी निकलती है। और एक है बाडला चला दर्रा, यहाँ से चंद्र और भागा नदी निकलती है जो आगे मिल जाती है और जम्मू कश्मीर में इसी को चेनाब नदी कहते हैं। यहाँ पे आपको पोंग बांध मिलेगा व्यास नदी पे, इसे महाराणा प्रताप सागर बांध भी कहते हैं। व्यास नदी पे पंडोह बांध भी मिलेगा, भाखड़ा नांगल डैम आपको मिलेगा सतलुज नदी पे, और चमेरा बांध मिलेगा रावी नदी पे। और नाथपा झाकरी परियोजना ये भी हिमाचल प्रदेश में है, सतलुज नदी पे। अभी चंबा रुमाल हो गया, कांगड़ा पेंटिंग हो गया, कुल्लू शॉल हो गया, चंबा चप्पल हो गया, या लाहौली के बने हुए मोजे और दस्ताने हो गए, इनको जीआई टैग मिला था। और मिनी स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया ये डलहौजी स्थान को कहते हैं जो आपको हिमाचल प्रदेश में मिल जाएगा। कुछ important national park, Great Himalayan National Park, Pin Valley National Park, Inder Kila National Park, Kheerganga National Park और सिंबल बारा नेशनल पार्क आपको यहाँ मिलेगा। यहाँ का राजकीय पशु है हिम तेंदुआ स्नो लेपर्ड, जो भी लद्दाख का भी बना था बना था। राजकीय पक्षी है जुजराना, जिसे इंग्लिश में वेस्टर्न ट्रेगोपेन कहते हैं। वृक्ष है देवदार का, फूल है गुलाबी बुरांश यानी कि पिंक रोडोडेंड्रॉन। देखो यहाँ पे एक फगली फेस्टिवल काफी फेमस है, चामुंडा देवी मंदिर आपको यहाँ मिलेगा और नाटी यहाँ का लोक नृत्य हो गया, नाटी हो गया, डांगी हो गया, छपेली हो गया, ये इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप याद रखना। अभी हिमाचल प्रदेश ने संजीवनी परियोजना को भी शुरू किया और हमने पढ़ा था अभी मुलेठी की खेती का आयोजन करने वाला पहला राज्य बना Himachal Pradesh. Single use plastic buyback योजना को यहाँ पे शुरू किया गया। नारी को नमन योजना ये भी हिमाचल प्रदेश की है। तो इतने पॉइंट्स आप याद रखना। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, हाल ही में बिलबोर्ड की पहली Latin women of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा शकीरा को। तो कोलंबिया की गायिका शकीरा को पहली बार Latin women in music gala में बिलबोर्ड के Latin women of the year award से सम्मानित किया गया। ये जो पुरस्कार है ये लैटिन संगीत उद्योग के महिला कलाकारों के लिए एक महत्वपूर्ण पुरस्कार है। शकीरा की बात करें तो तीन ग्रैमी पुरस्कार और बारह लैटिन ग्रैमी पुरस्कार ये जीत चुकी हैं और शकीरा ने अपने उत्कृष्ट गानों के लिए क्वीन ऑफ लैटिन म्यूजिक का खिताब भी जीता है। तो ध्यान रखना ये प्रश्न। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स वन के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा महावीर सिंह फोगाट को। तो विश्व प्रसिद्ध पहलवान और ट्रेनर महावीर सिंह फोगाट को भी mixed martial art one federation के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अब वे भारत में मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार होंगे। अच्छा, अभी पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन बने थे? क्रैग फुल्टन, साउथ अफ्रीका से हैं। अभी प्रेस सूचना ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के डायरेक्टर जनरल बने थे राजेश मल्होत्रा और अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के उपाध्यक्ष बने थे अजय सिंह। ये नाम भी न्यूज में थे, इनको भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य के पांच बार के मुख्यमंत्री रहे प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया? तो आंसर होगा पंजाब। तो शिरोमणि अकाली दल के वरिष्ठ नेता और पांच बार के पंजाब के मुख्यमंत्री रहे प्रकाश सिंह बादल का अभी पिचानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। अच्छा, आपको याद है अभी गुजरात के पूर्व राज्यपाल ओपी कोहली का भी निधन हो गया। अर्जुन पुरस्कार जीतने वाले पहले क्रिकेटर का निधन हो गया, उनका नाम था सलीम दुर्रानी। और इंटेल के सह संस्थापक रहे गॉर्डन मूर का निधन हो गया। अभी भारत के सबसे उम्र दराज अरबपति का निधन हो गया, उनका नाम है केशव महिंद्रा। अभी पाकिस्तान के पूर्व प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ का निधन हो गया। प्रसिद्ध पार्श्व गायिका वाणी जयराम का निधन हो गया, ये तमिलनाडु से थी। और इनके नाम की खास बात क्या है, अभी 2023 में पद्म भूषण से इनको सम्मानित किया गया। और दिलीप महालनोबिस ओआरएस के जनक कहा जाता है, इनको निधन हो गया। अभी पद्म विभूषण के लिए चुना गया। और इसी तरह से डॉक्टर बीवी दोषी, बालकृष्ण विट्ठल दास दोषी का निधन हो गया, उन्हें भी पद्म विभूषण के लिए चुना गया। वे आर्किटेक्ट थे, प्रित्जकर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे, 2018 में जीता था उन्होंने। अभी 2022 का रॉयल गोल्ड मेडल भी उन्होंने जीता, तो उनका नाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। वैसे अभी एक असमिया कवि थे, छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उनको, नीलमणि फूकन की बात कर रहा हूँ, उनका भी निधन हो गया। तो ये नाम भी सारे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में अपना दूसरा बार्सिलोना खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा कार्लोस अल्कराज ने। तो स्पेनिश टेनिस प्लेयर हैं कार्लोस अल्काराज, जिन्होंने अभी स्टेफानोस सित्सिपास को हरा करके लगातार अपना दूसरा बार्सिलोना खिताब जीत लिया है। और ये स्टेफानोस सित्सिपास ये कहां से हैं? ये ग्रीस से हैं। अब हम कल के करंट अफेयर्स का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया? 24 April को। फिर आपसे पूछा अभी जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा जारी जल निकायों की पहली गणना के अनुसार सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य कौन सा है? पश्चिम बंगाल। फिर आपसे पूछा वर्ष 2030 तक सरकारी विभागों में 100% इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रयोग में लाने का लक्ष्य रखने वाला पहला राज्य बन गया उत्तर प्रदेश। फिर आपसे पूछा अभी कौन सा आईआईटी तंजानिया में अपना अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा? आईआईटी मद्रास। फिर आपसे पूछा किस राज्य ने एक पंचायत एक खेल का मैदान परियोजना शुरू की? केरल ने। फिर आपसे पूछा अभी तेजस्वी कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ? मध्य प्रदेश में। फिर आपसे पूछा अभी भारत सरकार ने युद्धग्रस्त सूडान से अपने नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? ऑपरेशन कावेरी। फिर आपसे पूछा WHO के अनुसार विश्व टीकाकरण सप्ताह 2023 का विषय क्या है, थीम क्या है? Big catch up. फिर आपसे पूछा भारत में पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ स्थापित किया गया? केरल में। और फिर आपसे पूछा विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस कब मनाया गया? 23 April को। और एक बार फिर आपको याद दिला रहा हूं, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना प्लीज, और शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ में अपने स्टडी ग्रुप में। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा कि दयालु योजना ये कहाँ शुरू हुई, तो आंसर होगा हरियाणा में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।